बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू SmileyFood और मैं हूं Nahid. आज हम बनाएंगे रेस्टोरेंट और ढाबे पर मिलने वाला chicken tikka masala. सॉफ्ट और जूसी chicken को स्पाइसी मसालेदार Gravy में बनाया जाता है। chicken का ये सालन इतना चटपटा सा और मज़ेदार बनता है कि आप कोई भी रोटी, चपाती, तंदूरी रोटी, नान या पराठे के साथ भी खा सकते हो। बाहर का खाने के शौकीन लोगों के लिए बिल्कुल परफेक्ट Recipe है ये। तो चलिए बहुत ही आसानी से StreetFood की फेमस Recipe chicken tikka masala कैसे बनाते हैं देख लेते हैं।
Chicken tikka masala बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 500 ग्राम बोनलेस chicken ली हूँ। इस तरह से बड़े साइज़ के थोड़े टुकड़े रखी हूँ। इसे अच्छे से धो ली हूँ मैंने, कुछ मसाले लगा देंगे। आधा नींबू का रस ली हूँ, ये डाल देना है। दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, दो चम्मच इसमें दही डालेंगे। कुछ सूखे मसाले डाल देते हैं। तो यहाँ पर एक चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ली हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल लाल मिर्च डाल सकते हो। एक चम्मच फुल भर के डालेंगे इसमें chicken तंदूरी मसाला। तो देखिए आपके पास chicken तंदूरी मसाला ना हो ना तो इसकी जगह पर कोई भी chicken या मटन का मसाला डाल सकते हो आप, या घर का गरम मसाला भी डाल सकते हो। आधा चम्मच से थोड़ी कम है हल्दी पाउडर, आधा चम्मच है यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर, नमक है टेस्ट के हिसाब से, और यहाँ पर एक चम्मच है दरदरा कूटा हुआ भुना ज़ीरा। तो ज़ीरे को आप तवे पर भून लीजिए और इस तरह से दरदरा कूट लीजिए। ये सभी मसाले डाल देते हैं, सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब इसे ढककर हम आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि सभी मसाले अच्छे से chicken पर लग जाए। यहाँ पर chicken को मसाला लगा कर रखे हुए आधा घंटा हो गया है। मैंने फ्रिज में से इसे निकाल ली हूँ। अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं टिक्के की तरह। तो एक नॉनस्टिक पैन में मैंने थोड़ा सा तेल डाली हूँ। थोड़े से तेल में ही इसे फ्राई किया जाता है, बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएगा। तो इसे एक एक पीस डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मैंने सभी chicken के पीस को डाल दी हूँ। अब गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे हम और चार से पाँच मिनट के लिए इसे ढककर पकाएंगे, जिसकी वजह से chicken अंदर तक भी अच्छी तरह से पक जाता है और ऊपर की लेयर है वो भी अच्छे से क्रिस्पी हो जाती है। अब मैं इसे ढक देती हूँ चार से पाँच मिनट के लिए। यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो गए हैं। तो इस तरह से स्टीम बनती है ना तो अंदर तक chicken अच्छे से पक जाता है। अब इसकी साइड चेंज कर देंगे हम।
ये देखिए chicken की बोटियों पर अच्छे से गोल्डन स्पॉट आ रहे हैं। इसी तरह से दूसरी तरफ से भी हम पलट कर इसे अच्छे से गोल्डन स्पॉट आ जाए वहाँ तक पका लेंगे। फिर से मैं इसे तीन से चार मिनट के लिए ढककर पका लेती हूँ ताकि दूसरी तरफ से भी अच्छे से पक जाए। यहाँ पर तीन मिनट हो गए हैं, फिर से हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए chicken अच्छी तरह से गल गया है, मैं तोड़कर भी दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए पूरी तरह से chicken हमारा गल चुका है। अब इसे निकाल लेते हैं हम और साइड में रख देते हैं। अब देखिए चिकन टिक्का मसाला बना लेते हैं। तो उसके लिए मेरे पास स्टील का एक बड़ा सा तवा है, तो आप चाहे तो कोई भी घर के नॉर्मल पैन पे भी बना सकते हो, नॉन स्टिक का पैन हो तो, या फिर कढ़ाई में भी बना सकते हो। तवा यहाँ पर मैंने रख दी हूँ, उसमें डालेंगे चार से पाँच चम्मच तेल। तेल गरम हो गया है। यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज लेकर एकदम बारीक बारीक काटी हुई, इसे अच्छा सा सुनहरी होने तक फ्राई कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए प्याज हल्की सी इस तरह से सुनहरी हो गई है। इस टाइम पर डालेंगे हम टमाटर। तो यहाँ पर एक मीडियम साइज़ के टमाटर को ही मैंने बारीक बारीक काट ली हूँ, ये डाल देते हैं। टमाटर को भी प्याज के साथ थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। टमाटरों ने भी अपना पानी छोड़ दिया है। देखिए जो रेस्टोरेंट वगैरह में इसकी Gravy बनाते हैं ना वो लोग, तो वो लोग पहले से ही टमाटर प्याज पीसकर उसे भूनकर और उसका पेस्ट पहले से तैयार रखते हैं। लेकिन मैं इसी में आपको इसकी Gravy, इसका टेक्सचर अच्छे से बनाकर दिखाऊंगी। तो हम क्या करेंगे, उसके लिए पाव भाजी का जो मैशर आता है ना, तो वो ले लेंगे और उसकी मदद से इस तरह से इसे अच्छी तरह से दबाएंगे ताकि ये सभी चीज़ें अच्छी तरह से जो हमने प्याज टमाटर डाला है वो नरम होकर Gravy की तरह हो जाए। तो इससे क्या है, Gravy का टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है। ऐसे दबा लेना है हमें। इसमें प्याज बिरस्ते की तरह फ्राई हो रही है ना, तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। यहाँ पर प्याज टमाटर अच्छे से हो गए हैं। अब इसमें दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं और गैस की फ्लेम बिल्कुल धीमी कर देनी है। तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्चें ये डाल देते हैं। साथ ही में सूखे मसाले भी डालेंगे। तो गैस की फ्लेम बिल्कुल धीमी रखनी है ताकि मसाले जले नहीं। तो दो चम्मच मैं लाल मिर्च पाउडर डालूंगी इसमें। आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्ची डाल दें इसमें। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक भी Gravy के हिसाब से डाल देते हैं। हमने chicken में भी नमक डाला है तो उस हिसाब से आप नमक डाल दें। अब इसमें मैं एवरेस्ट का Chicken Masala डाल रही हूँ। आपके पास कोई भी Chicken Masala हो या गरम मसाला हो तो वो डाल सकते हो। तो एक चम्मच मैं डाल रही हूँ फुल भर के। इसे मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो ये देखिए बड़ा सा तवा है, इसमें मैं पानी डालूंगी ना तो फटाफट से सूखने लगता है। आप कढ़ाई में बना रहे हो ना तो पानी थोड़ा थोड़ा डाल सकते हो। तो मैं एक गिलास पानी डाल रही हूँ यहाँ पर।
अब इसमें दो चम्मच फ्रेश क्रीम डालेंगे हम। तो रेस्टोरेंट, होटल वगैरह में वो लोग क्रीम वगैरह डालते हैं ना, उससे टेक्सचर बहुत बढ़िया आता है और टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप दो चम्मच मलाई हो घर की तो वो भी डाल सकते हो, या फिर दो से तीन चम्मच दही भी डाल सकते हो। मिक्स कर देते इसे। ये देखिए क्रीम डालने से थिकनेस थोड़ी सी बढ़ जाती है इसकी और टेक्सचर भी बहुत अच्छा आता है। अब इसमें हम चिकन Tikka डाल देते हैं। चिकन को देखिए ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसे पहले से ही फ्राई करके लिया है ना, तो ऑलरेडी हमारा चिकन गला है। बस थोड़ा सा इसे Gravy के अंदर मिक्स करना होता है। आजकल के लोग देखिए ज़्यादा करके होटलों में, रेस्टोरेंट वगैरह में खाना बहुत पसंद करते हैं, जो भी चिकन मटन की फ्राई रेसिपी हो या फिर Gravy वाली रेसिपी हो। लेकिन आप इस तरह से घर में बनाओगे ना जैसे मैं बता रही हूँ तो बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाएगा और बिल्कुल आपको टेस्ट उसी तरह का लगेगा। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं, मसाला अच्छी तरह से चिकन के ऊपर कोट हो गया है और इस तरह से ही देखिए थोड़ी सी लुतपुती सी इसकी Gravy होती है। तो ये street style chicken tikka masala हमारा बनके तैयार हो चुका है। ऊपर से बारीक कटा हुआ थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं और गर्मा गर्म चिकन टिक्का मसाला को हम डिश आउट कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा इसे पकाना नहीं होता है और बड़े से तवे पर बनाते हैं ना हम तो इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप कढ़ाई में बना रहे हो तो अपने हिसाब से आपने जितना पानी डाला है उसे इस तरह से थोड़ा सा सुखा लीजिए। देखिए इस तरह से हल्की सी Gravy होती है जो रोटी के साथ खाने में बहुत ही मज़े की लगती है। इसे आप चपाती, तंदूरी रोटी या फिर कुलचे या फिर किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी और ज़बरदस्त लगता है।
अगर आपके घर में भी चटपटा और टेस्टी खाने के शौकीन हैं तो इस तरीके से चिकन टिक्का मसाला ज़रूर बनाकर खिलाना, उन्हें ऐसा ही लगेगा जैसे आपने बाहर से मंगवाया है। आज की टेस्टी मसाले वाली चिकन Tikka की रेसिपी पसंद आई हो तो Video को Like करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।